आज मैंने आपकी मुलाकात करानी है मोहम्मद Haseeb Raza से, जो कि पाकिस्तान के पहले कम उम्र तरीन पियानिस्ट बने और इन्होंने लंदन स्कूल ऑफ म्यूज़िक का Grade 8 का एग्ज़ाम जो है वो क्लियर करके पाकिस्तान का नाम म्यूज़िक इंडस्ट्री में दुनिया भर में रोशन कर दिया। आपने प्रैक्टिस के दौरान कौन सी बीट्स याद की और कैसे जो है वो इस एग्ज़ाम को क्लियर किया? कितना मुश्किल था? कौन सी बीट्स क्लियर करनी थी? थ्योरी थी या फिर सिर्फ परफॉर्मेंस थी?
सिर्फ परफॉर्मेंस थी और बहुत सी प्रैक्टिस करनी पड़ी थी मुझे।
बड़े होके पियानिस्ट तो आप बन गए हैं, आगे करियर किस में सोचा है? डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है या फिर पियानिस्ट ही बनना है?
I am thinking about programming, but I will also do और I will also do a lot of piano in the future.
कितने ग्रेड्स हैं इसके? ये एग्ज़ाम बहुत मुश्किल है क्या?
Yes, but I it is it मुश्किल है, लेकिन मुझे लगता है मैं मैं प्रैक्टिस से मैं पास कर सकूँगा।
टीचर्स या फ्रेंड्स या फिर फैमिली के लोग डिमांड करते हैं कि ये प्ले करके दिखाओ?
कभी कभी वो कभी कभी वो कहते हैं कि बजा लो।
अस्सलामुअलैकुम जी, नियो डिजिटल के साथ मैं हूँ रूबा उरूज। नाज़रीन, पाकिस्तान में अमूमन कहा जाता है कि म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स में दिलचस्पी रखने वाले बच्चे कम हैं, लेकिन आज मैंने आपकी मुलाकात करानी है मोहम्मद Haseeb Raza से, जो कि पाकिस्तान के पहले कम उम्र तरीन पियानिस्ट बने और इन्होंने लंदन स्कूल ऑफ म्यूज़िक का Grade 8 का एग्ज़ाम जो है वो क्लियर करके पाकिस्तान का नाम म्यूज़िक इंडस्ट्री में दुनिया भर में रोशन कर दिया। ये पहले पाकिस्तानी बच्चे हैं जिन्होंने पियानिस्ट के तौर पे अपने आप को रजिस्टर कराया है। Haseeb Raza से बात करते हैं और इनके बारे में एक दिलचस्प चीज़ ये भी है कि इनकी सारी फैमिली डॉक्टर्स की फैमिली है। इनके वालिदैन, इनके बहन भाई सब लोग डॉक्टर्स हैं, लेकिन बहुत ही छोटी उम्र में Piano में इंटरेस्ट कैसे डेवलप हुआ, Haseeb से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं?
अस्सलाम वालेकुम। ठीक।
कैसा लग रहा है इतना बड़ा एग्ज़ाम जो है वो आपने क्लियर किया है और इतनी छोटी उम्र में, ये A लेवल की इक्वल ये एग्ज़ाम था, तो कैसे पास किया? दिलचस्पी थी, टीचर का किरदार है, वालिदैन ने जो है वो फोर्स किया था, कैसे क्लियर किया?
सर हारून ने मदद की थी और मैंने बहुत सी प्रैक्टिस किया था।
अच्छा, दिलचस्पी कहाँ से हुई Haseeb? कोई घर में तो सारे डॉक्टर्स थे, मेडिकल की बुक्स पढ़ते थे, आपने ये Piano का शौक़ कहाँ से पाला?
मुझे वो बेस्ट स्टोर में मुझे Piano नज़र आया था और मुझे अच्छा लगा।
किसी को बजाते हुए भी सुना था?
जी।
कहाँ से शौक़ कहाँ से आया था? किसी मूवी में देखा था, ड्रामा में देखा था या फिर किसी रिलेटिव को बजाते हुए सुना था?
मैंने बहुत सी वीडियोस देखी थी कि लोग Piano बजाते हुए और मुझे अच्छा लगा।
अच्छा Haseeb, मुझे बताएं कि जो एग्ज़ाम आपने क्लियर किया है उसके क्या स्टेप्स थे, क्योंकि आप तो डायरेक्ट Grade 8 में पहुंचे हैं, पहले वाले क्या स्टेप्स होते हैं और क्यों पाकिस्तानी बच्चे या बड़े इसको क्लियर नहीं कर पाते, क्या मुश्किल है इसमें?
ये इसकी मुश्किल ये है कि ये कुछ पीसेस बहुत लंबे होते हैं और मुश्किल होते हैं और बहुत सी प्रैक्टिस करनी होती है।
अच्छा, मैं ये जानना चाह रही हूँ कि आपने प्रैक्टिस के दौरान कौन सी बीट्स याद की और कैसे जो है वो इस एग्ज़ाम को क्लियर किया, कितना मुश्किल था, कौन सी बीट्स क्लियर करनी थी, थ्योरी थी या फिर सिर्फ परफॉर्मेंस थी?
सिर्फ परफॉर्मेंस थी और बहुत सी प्रैक्टिस करनी पड़ी थी मुझे।
कितनी देर प्रैक्टिस करते थे?
हाफ एन आवर और वन आवर पर डे।
अच्छा Haseeb, मुझे बताएं कि आप स्कूल में कैसे हैं, एजुकेशन में कैसे हैं, क्या कर रहे हैं आप, कौन सी ग्रेड में हैं?
अभी मैं ग्रेड सेवन में हूँ और अभी एजुकेशन बहुत अच्छी जा रही है।
फर्स्ट आते हैं आप?
यस।
पक्की बात है?
यस, अच्छे ग्रेड।
टीचर्स ये नहीं कहते कि सारा दिन Piano बजाते रहते हो बैठ के?
No, I also have other hobbies.
अच्छा, जब आपने ये इस हॉबी सामने आया तो मामा भी डॉक्टर हैं, पापा भी डॉक्टर हैं, आप भी डॉक्टर बन रही हैं, तो क्या रिस्पांस क्या था कि ये तुम क्या शौक पाल रहे हो?
वालदैन ने सपोर्ट किया मुझे बहुत से।
शुरू में भी कोई मना नहीं किया कि भाई मेडिकल पे ध्यान दो?
नहीं।
अच्छा, शौक क्या है आप बड़े होके पियानिस्ट तो आप बन गए हैं, आगे करियर किस में सोचा है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है या फिर पियानिस्ट ही बनना है?
Hmm, I will. I'm thinking about programming, but I will also do. But I will also do a lot of piano in the future.
अच्छा, किसी से इंस्पायर भी हैं, कोई कोई बहुत अच्छा Piano बजाता हो पूरी दुनिया में, कोई बच्चा कोई बड़ा, किससे इंस्पायर हैं?
I'm inspired by, uh, by the old, by the पुराने वाले पियानिस्ट। मुझे उनका म्यूज़िक सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा था।
कौन थे हैं वो, कौन नाम शाम को याद है? कोई इंडियन है, पाकिस्तानी है, कहाँ के हैं?
लाइक मोज़ार्ट, बीथोवन, उस तरह के।
उनको कॉपी भी करते हैं?
नहीं नहीं, उनके सॉन्ग्स मुझे बस बहुत पसंद थे।
सबसे फेवरेट सॉन्ग कौन सा है?
Ode to Joy.
और वो अभी आप हमें परफॉर्म भी करके दिखाने वाले हैं?
यस.
ठीक है। अच्छा मुझे ये बताएं, बड़ी अच्छी आपने परफॉर्मेंस भी हमें सुनाई, ये बताएं कि फ्यूचर प्लान्स क्या हैं इस Piano को आपने Grade 8 क्लियर कर लिया, आगे भी किसी एग्ज़ाम में अपीयर होना है?
Yes, I've been thinking about doing grade 8 theory and diploma.
अच्छा, कितने ग्रेड्स हैं इसके? ये एग्ज़ाम बहुत मुश्किल है क्या?
Yes, but I it is it मुश्किल है, लेकिन मुझे लगता है मैं मैं प्रैक्टिस से मैं पास कर सकूँगा।
ठीक है, मुझे बताएं कि आपके एज फेलोज़ पूरी दुनिया से और लोग भी इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर रहे थे?
नहीं।
तो फिर कंपटीशन किसके साथ था?
कंपटीशन वो बाकी बाकी लोगों के साथ था जो जो मेरे इसी वक्त में एग्ज़ाम कर रहे थे।
और वो कहाँ कहाँ से, कौन कौन से मुल्क से थे?
बाहर से, बाहर के मुल्क से थे मोस्ट।
इंडियंस थे, अमेरिका के लोग थे, तुर्की के लोग थे, मुस्लिम ममालिक के थे, किसी से कोई फ्रेंडशिप भी हुई कि नहीं?
मैं मैं उनको कभी मिल नहीं सका तो फ्रेंडशिप नहीं हुई।
अच्छा, कोविड की वजह से ये आपका सारा वर्चुअल हुआ है, ऑनलाइन हुआ है एग्ज़ाम वगैरह?
यस, वो वर्चुअल, वो ऑनलाइन एग्ज़ाम था क्योंकि कोविड की वजह से। और
अच्छा Haseeb, मुझे बताओ कि इतना अच्छा आप Piano बजाते हो तो जब फैमिली गैदरिंग होती है या स्कूल में फ्री टाइम होता है तो टीचर्स या फ्रेंड्स या फिर फैमिली के लोग डिमांड करते हैं कि ये प्ले करके दिखाओ?
कभी कभी वो कभी कभी वो कहते कि कोई बजा लो, लेकिन कभी मैं बजाता हूँ।
अच्छा, हर टाइम शौक से होता है या कभी कभी दिल नहीं भी कर रहा होता कि नहीं भाई अभी किसी की डिमांड है तो सिर्फ बजाना पड़ रहा है, या फिर हर टाइम शौक से कर रहे होते हैं?
हर टाइम शौक से करो।
अच्छा, जब आपकी फैमिली में डॉक्टर्स बहुत ज़्यादा हैं तो कभी आपने ये नहीं सोचा कि भाई मुझे भी डॉक्टर होना चाहिए, सारे मेडिकल की मोटी मोटी बुक्स पढ़ रहे होते हैं और आप Piano बजा रहे हैं?
नहीं, I I always feel like I should do whatever my passion is. And my passion is piano.
और ये आप ये आपको कब पता चला कि आपका पैशन जो है वो Piano है?
When I when I started playing the piano, I realized how much I like it.
कैसा फील होता है जब आप Piano बजा रहे होते हैं और आप भी जो है वो मेडिकल की बुक्स पढ़ रही होती हैं, मामा भी जो है वो बिज़ी होती हैं क्योंकि वो डॉक्टर हैं, तो आप तो बड़ा रिलैक्स फील करते होंगे?
Yes, piano makes me feel more, makes me makes me more calm and happy.
अच्छा, और फ्रेंड्स को कोई मैसेज, आप जितने जो लोग Piano बजाना सीखना चाहते हैं लेकिन उन पे प्रेशर है कि भाई नहीं आपने तो सिर्फ स्टडी करनी है, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे? स्टडी के साथ साथ शौक कैसे पूरे किए जा सकते हैं?
उनको मैसेज किया, learn time management. You should divide time equally between studies, but also make time for things you like doing the most.
ज़बरदस्त है। अच्छा बताएं, Piano के अलावा और क्या हॉबीज़ हैं?
और हॉबीज़ हैं reading, playing video games, uh, swimming. Uh,
No outdoor activity swimming के अलावा?
Sometimes I do football.
ज़बरदस्त हो गया। और एंड पे हम बेस्ट ऑफ लक कहना चाहेंगे मोहम्मद Haseeb Raza को, क्योंकि इन्होंने as a pianist, youngest pianist जो है वो दुनिया का सबसे मुश्किल जो एग्ज़ाम है लंदन स्कूल ऑफ म्यूज़िक का, वो क्लियर किया है। Grade 8 ये क्लियर कर चुके हैं और अब इनका थ्योरी और जो उसका थ्योरी और
Theory or practical?
डिप्लोमा, और अब इनका इरादा है कि ये Grade 8 का थ्योरी और उसके साथ साथ जो है वो डिप्लोमा क्लियर करें और फिर इसको आगे ये एज अ पैशन लेके जाना चाहते हैं। एक बड़ा प्यारा सा मैसेज मिला है हमें Haseeb से बात करके कि एक तरफ आप पे स्टडी का प्रेशर होता है, पेरेंट्स का, फैमिली का प्रेशर होता है, लेकिन साथ साथ जो आपका पैशन है, जो आपका शौक़ है, अगर आप टाइम मैनेजमेंट सीख लें तो उसमें भी आप बेहतरीन परफॉर्म कर सकते हैं। Haseeb की कहानी आपको कैसी लगी, आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कर सकते हैं।